तो फ्रेंड्स हमारा जो पेशला वीडियो था उसमें हम गए थे एक ब्यूटिफुल से पहाड पे तो वहाँ से हमने कुछ प्लाइंट्स लेके आये थे तो उनको हम लगाने वाले हैं यह जार्स में तो वीडियो को पुर्रा एंट तक एकना अगर आप नहीं हो तो अपनी चैनल को सिस्क्रेब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए मिलते हैं छोटे से इंट्रों के बाद दोस्तों यह जो जार्स है यह हमने बॉटल को या फिर जार को कट करके बनाए हैं तो इसको आपको नीचे से होल करने हैं जैसे मैंने होल कर रहा हूँ वैसे आपको ड्रेनेज होल बना ले नहीं है और अगर आपने अभी तक यह स्वाइल के से बनानी है उसका वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज जाके चेक आउट कीजिए मैं हाई बटन पर लिंक दे दूँगा दोस्तों पिछला वाला जो वीडियो था वह बहुती ब्यूटिफुल डेस्टिनी थी तो प्लीज चेक आउट कीजिए उसका भी मैं लिंक आई बेटन पर दे दूँगा तो इसको हमको आदा आदा भर लेना है दोस्तों इसको हम अपने टेबल के लिए लगा रहे हैं बहुती सुंदर दिख रहे थे यह प्लैंट तो इसलिए में लेके आ गया दोस्तों यह जो प्लैंट से इसके नीचे ओनियन उगे हुए और उसको रूट्स लगे हैं तो हम इसको आदा आदा भरके फिर उन्स ओनियन्स को इसमें लगा देंगे और यह जो है यह हमने फैन क का कैप यूज किया है उसको नीचे से डगके आप देख सकते हो यह ओनियन है और नीचे से रूट्स आये है थोड़ा मिट्टी हटा के फिर उपर से मिट्टी डाल देंगे हैं इसी तरह दोस्तों सभी प्लैंट्स को हम लगा लेंगे तो वीडियो को प्लीज एंजोई कीज दोस्तों यह जो फैन का कैप है यह किसी भी इलेक्ट्रिकल शॉप में असानी से मिल जाता है तो इसका पॉर्ट कैसी बनाना है उस पे डिटेल वीडियो चाहिए तो प्लीज कमेंट सेक्षिन में लिग देना सेम स्टेप से हम सभी प्लैंट्स को लगा लेंगे दोस्तों जैसे के आप जानते ही हो कि मैं आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो लादा रहता हूँ तो अपली चैनल बसस्क्राइब दीजिए अभी रिसेंटली मैंने एक वीडियो डाला है मांसुन सीजन के उपर दोस्तों मांसुन सीजन में फंगस होता है वो प्लैंट्स के रूट्स पे अटेक करता है जिसकी वजह से प्लैंट्स बहुत डैमेज होते हैं तो प्लीज उस वीडियो के भी जाके चेक आउट कीजिए दोस्तों ये है हमारे लास्ट प्लैंट इसको भी हम प्रेस करके अच्छे से लगा लेंगे तो फ्रेंट्स यहाँ पर हमने लगा दिये जैसे के आप देख सकते हो कितने सुन्दर दिख रहे हैं प्लैंट्स और दोस्तों हमने एक कैक्टस भी लाया था वह हमने पहले ही कीजिए मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक लिए बाइ-बाइ थैंक्स पर वाचिंग